गुड। तो पिछले क्लास में हमने पढ़ा था गियर ट्रेन। गियर ट्रेन में क्या है? Driving gear and driven gear. तो ये गियर जिसमें है उनके साथ शाफ्ट भी होगी, शाफ्ट शाफ्ट के साथ गियर। अब जैसे यहाँ पर देखते हैं, ये प्राइमरी शाफ्ट यानी जो इंजन से कनेक्टेड है, ये चला रही है, ये शाफ्ट है ले शाफ्ट या काउंटर शाफ्ट। ले शाफ्ट क्योंकि ये गियर बॉक्स के सबसे निचले हिस्से में है और यह गियर्स के रोटेशनल जो डायरेक्शन है, डायरेक्शन ऑफ रोटेशन, जब भी दो गियर आपस में मैच होके चलते हैं, अगर ड्राइविंग गियर क्लॉकवाइज चल रहा है तो ड्रिवन गियर एंटी क्लॉकवाइज चलता है, तो ये दूसरी दिशा में चल रहा है, इसलिए इसको काउंटर शाफ्ट कह देते हैं। और यही दिशा चेंज भी करने में आगे काम आते हैं। तो ये ले शाफ्ट है, ये प्राइमरी शाफ्ट है और ये ऊपर वाली शाफ्ट है मेन शाफ्ट, ये आउटपुट शाफ्ट। इसी के द्वारा इंजन ने जो टॉर्क बनाया था वो मल्टीप्लाई होकर, टॉर्क की मल्टीप्लिकेशन होकर, या फिर बराबर बराबर या और कम होकर ये टॉर्क ये इसी रास्ते से बाहर निकलता है। इसी मेन शाफ्ट के साथ ही एक और गियर लगाकर उसको एक्सिलरी गियर बॉक्स में भी पावर भेजी जा सकती है ताकि फ्रंट एंड रियर दोनों व्हीलों को ड्राइव ट्रांसमिट हो सके, फोर बाई फोर बनाई जा सके। यदि यह फोर बाई टू है तो फोर बाई टू में भी यदि यह फ्रंट व्हील ड्राइव है तो यहीं से फिर फाइनल ड्राइव या ट्रांस एक्सल को टॉर्क जाता है और ट्रांस एक्सल से फिर वो दो एक्सल हाफ शाफ्ट को जाता है फ्रंट व्हील ड्राइव में। रियर व्हील ड्राइव में यहाँ पर एक फ्लैंज लग के यू जॉइंट या हुक्स जॉइंट, यूनिवर्सल जॉइंट, तीन चार नाम है उसके, उसके द्वारा प्रोपेलर शाफ्ट देन डिफरेंशियल को final drive assembly, then axle half shaft, then road wheels. यानी ट्रांसमिशन सिस्टम वह मैकेनिज्म है जो कि इंजन के द्वारा बनाए गए टॉर्क को रोड व्हील्स तक ट्रांसमिट करता है। ठीक है, ये सब होता कैसे है ये देखें। इस प्राइमरी शाफ्ट का जो गियर है, ये जो गियर बॉक्स की इनपुट शाफ्ट है, इसका ये गियर, ये वाला गियर, यह ले शाफ्ट के गियर के साथ मैच रहता है। ये जो आगे स्प्रॉकेट गियर है, ये कौन है, इसका अलग काम है। ये वाला गियर जो ये हेलिकल गियर है, यह गियर ले शाफ्ट के साथ हमेशा मैच रहता है और इंजन की जो टॉर्क है वो प्राइमरी शाफ्ट के साथ से होते हुए इस ले शाफ्ट तक रहती है। चाहे गियर पोजीशन न्यूट्रल हो, क्लच इंगेज हो, तब भी ड्राइव यहाँ तक रहती है। अब तुमने ले शाफ्ट को भी मैंने तुम्हें खोल के दिखवाया था, तुमने खुद ही खोला था, खोला था। तो इसमें डिफरेंट टाइप के गियर्स फिट रहते हैं। सबसे छोटा गियर, इसके साथ एक रिवर्स आइडलर लगा हुआ है। उसके बाद फर्स्ट गियर का, यानी ये सबसे छोटे से थोड़ा बड़ा, फिर उससे बड़ा, बस इतने ही गियर हैं और एक ये बड़ा वाला जो हमारे पास गियर बॉक्स है। पर जैसे जैसे ये बड़ा होता चला जाएगा, जैसे हमारा वाला जो गियर बॉक्स है वो three forward and one reverse है, only four gears are there. But ये जो मैंने बना रखा है ये five forward and one reverse बनाया हुआ है। इसमें पाँच गियर आगे को ही चलने वाले हैं। यहाँ ये जो पीछे थोड़ा ये ओवरड्राइव के लिए भी तुम्हें जब एक रेफरेंस दिया था छोटा सा, तो इसमें जब गियर, अब ये गियर ट्रेन कैसे बनती है, जैसे इंजन स्टार्ट हुआ, गियर नम लगाया है नहीं लगाया है, अभी न्यूट्रल पोजीशन है, तो इंजन की पावर यहाँ तक आई टॉर्क, उसके बाद ये शाफ्ट घूमने लगती है। अब जब वाहन को चलाते हैं, विराम अवस्था से उसको गतिमान अवस्था में लाने के लिए सबसे ज्यादा टॉर्क की आवश्यकता होती है, वहाँ पर सबसे ज्यादा ट्रैक्टिव एफर्ट एंड ट्रैक्टिव फोर्स की आवश्यकता है। तब उस टाइम पर जो मेन शाफ्ट का सबसे बड़ा गियर है, इसमें दांत कितने थे, 29 है ना, ये हमारे वाले गियर बॉक्स में, तो ये गियर इसके साथ मैच हो जाता है। अब जो पावर आएगी वो प्राइमरी शाफ्ट, ले शाफ्ट यहाँ तक, और फिर यहाँ से ये मेन शाफ्ट से ये इस गियर के बाद ये मेन शाफ्ट को ट्रांसमिट हो जाती है। तो इतनी बात हो गई थी। ये क्लॉकवाइज चल रहा है, ये वाली शाफ्ट एंटी क्लॉकवाइज चल रही है, पर जब ये गियर इसके साथ मैच हो जाता है तो मेन शाफ्ट भी क्लॉकवाइज चलने लगती है। इस तरह से जो पूरी दिशा है वो जिस दिशा में हम चाह रहे हैं वो उसी दिशा में ड्राइव को ट्रांसमिट कर सकते हैं। जब हमें रिवर्स करना है तो इसी गियर को इसके साथ मिला देंगे, तो ये एंटी क्लॉकवाइज चल रही थी, आइडलर क्लॉकवाइज चलेगा और इसके साथ लगा हुआ गियर एंटी क्लॉकवाइज चलेगा और वाहन पीछे की तरफ को चलने लगेगा, यानी आउटपुट शाफ्ट फिर एंटी क्लॉकवाइज चलने लगेगी तो वाहन पीछे की तरफ को चलने लगेगा। इस तरह से ये दिशा चेंज की जाती है। जो मेन चीज है इसमें गियर रेशियो। गियर रेशियो को समझने से पहले बहुत सारे गियर्स के एलिमेंट समझने जरूरी हैं।
क्लियर है? तो गियर्स के कुछ एलिमेंट्स होते हैं, जैसे गियर क्या है? गियर एक दांतेदार पहिया है जिसकी संपूर्ण परिधि में या संपूर्ण व्यास में समान दूरी पर और समान गहराई में दांते कटे हुए होते हैं। जब ये एकदम सीधे से कटे होते हैं तो स्पर गियर हो जाते हैं 90 डिग्री पे, यदि किसी झुकाव पर कटे रहते हैं तो वो हेलिकल गियर हो जाते हैं। वह बेवल गियर भी होते हैं। फिर जब गियर आगे बढ़ते जाएँगे उसमें दिखा दिखा के चीज़ों को क्या अंतर है वो चीज़ें हम क्लियर करेंगे, अभी से कंजंक्शन नहीं करना चाहते। तो गियर्स के कुछ एलिमेंट जो जरूरी हैं वो समझने जरूरी है। इसकी परिधि में, संपूर्ण परिधि में ये दांत कटे हुए हैं और ये दो गियरों के बीच की जो गैप है इसे कहते हैं पिच। जब भी दो गियर आपस में मैश होते हैं तो ये पूरी तरह से अंदर एक दूसरे के धंसे नहीं रहते, बल्कि इनके बीच में थोड़ा सा वर्किंग क्लियरेंस रखा जाता है ताकि इन्हें रोटेशन में ये आसानी से घूम सकें, फ्रिक्शन कम हो, आवाज कम हो, घिसावट कम हो और जो लुब्रिकेंट इसके अंदर चल रहा है वो अभी सर्कुलेट हो सके। तो इसमें ये दांत कटे हुए हैं और दांतों के बीच में कुछ दूरी है। ये यदि इसका केंद्र है तो इस केंद्र से होते हुए जो ये रेखा जा रही है ये क्या कहलाती है? ये व्यास हो गई। तो ये जो सबसे बाहर व्यास है ये, ये आउटर डाया हो गया। जो बिल्कुल आंतरिक व्यास है यानी सफेद चौक से दिखा रखा है, ये इसका रूट डाया हो गया। पर इन दोनों के बीच में एक डॉटेड लाइन दिखा रखी है, यह है इसका पिच डायामीटर। क्या है? Pitch diameter. दो गियरों के बीच की दूरी है, इसको ए कहते हैं, ए से डिनोट करते हैं सेंटर टू सेंटर, दो गियरों के सेंटर के बीच की दूरी। अब जो भी ये गियर है इसमें कुछ दांतों की संख्या है। ये दांत का हो सकता है इसकी पिच two point three point two five हो या टू पॉइंट फाइव हो, टू एम एम हो, कुछ भी हो सकती है अकॉर्डिंग टू वर्क, जैसा काम हमें करना है, जितना लोड ट्रांसफर करना है, सॉरी टॉर्क ट्रांसफर करना है, उस हिसाब से फिर ये इन दांतों की जो मोटाई है, प्लैंक है, थिकनेस है, ये सारी चीज़ें तय होती हैं। तो जो टर्मिनोलॉजी यूज की जाती है उसमें इनके जो चक्कर हैं घूमने के लिए, आरपीएम रिवॉल्यूशन पर मिनट, कि एक मिनट में गियर कितना चक्कर लगा रहा है, उसे एन से प्रदर्शित किया जाता है, नंबर ऑफ रिवॉल्यूशन। और जो नंबर ऑफ टीथ हैं उन्हें जेड।
अब gear ratio I, gear ratio क्या है? गियर रेशियो के लिए क्या क्या चीजें जरूरी हो गई अब? एक तो चाहिए हमें नंबर ऑफ आरपीएम, कि वो किस रिवॉल्यूशन का रेट क्या है उसका, किस गति से गियर घूम रहा है, और साथ में चाहिए कि उस गियर में टोटल दांतों की संख्या। यानी यहाँ पर हम देखते हैं फिर ये गियर ट्रेन दो प्रकार की हो जाती है, एक सिंपल गियर ट्रेन और दूसरी compound gear train. Simple gear train जब सिर्फ दो गियर आपस में मैच होके चल रहे हैं, जिनमें से एक ड्राइविंग गियर और एक ड्रिवन गियर है, तो जो इनका अनुपात है वो कहलाता है सिंपल गियर ट्रेन कहलाती है, और ये सिंपल गियर रेशियो है। पर यहाँ पर प्राइमरी शाफ्ट से ले शाफ्ट चल रही है, दोनों के दांतों की संख्या डिफरेंट है। उसके बाद यहाँ पर के गियर के दांतों की संख्या अलग है और इसके दांतों की संख्या अलग है। यहाँ चार गियर आपस में मैच होके चल रहे हैं, तो ये बन जाती है कंपाउंड गियर ट्रेन। जो सिंपल गियर ट्रेन है वह इंजन में इंजन वाल्व टाइमिंग जो क्रैंक शाफ्ट केम शाफ्ट को ड्राइव दे रही है, वो क्या है? सिंपल गियर ट्रेन है। स्टीयरिंग व्हील, जब हम स्टीयरिंग को टर्न करते हैं तो उसमें जो वर्म या फिर पिनियन और रैक के बीच का जो अनुपात है, जो ट्रेन है वो भी गियर है, वो वर्म गियर है और वो रैक को चला रहा है, या वर्म और सेक्टर को चला रहा है, या जो ये हमारी ड्रिल मशीन चल रही है, ये सिंपल गियर ट्रेन है। पर जो गियर बॉक्स है, जो ट्रांसमिशन है, जिसमें बहुत सारे गियर हैं, बहुत सारे गियर हैं और वो आपस में हमेशा तीन चार गियर आपस में मिलके चल रहे हैं। रिवर्स में तो पाँच गियर आपस में मिलके चल रहे हैं, एक आइडलर भी है बीच में। तो ये वाली ट्रेन कहलाती है कंपाउंड ट्रेन। तो यहाँ पर वाल्व ट्रेन क्या बनी, सॉरी गियर ट्रेन क्या बनी? प्राइमरी शाफ्ट का गियर, ले शाफ्ट का गियर, फिर ले शाफ्ट का गियर और मेन शाफ्ट का गियर। फर्स्ट गियर में ये गियर ट्रेन बनी। सेकंड गियर में प्राइमरी शाफ्ट ले शाफ्ट का गियर तो हमेशा ही मैच होके चलेंगे, ये वाला गियर और मेन शाफ्ट का गियर। तो हमेशा इंजन की आरपीएम कुछ और है और ले शाफ्ट की आरपीएम कुछ और है, मेन शाफ्ट की आरपीएम कुछ और है, अलग अलग हैं, ये सेम आरपीएम नहीं है। तो कितनी हैं और उनके बीच अनुपात क्या है, यही सब जानना है, वही सब है गियर रेशियो। ठीक है, तो हमें क्या चाहिए, ये एक शाफ्ट ये है जो है कि प्राइमरी शाफ्ट, इसके आरपीएम मान लेते हैं हम ये एन वन आरपीएम पर चल रही है, आरपीएम मिल गया। अब इसमें दांतों की संख्या कितनी है? N one into Z one. मान लिया इसमें दांतों की संख्या है जेड वन। अब ये चला किसको रही है? ले शाफ्ट को या काउंटर शाफ्ट को। मान लिया काउंटर शाफ्ट चल रही है एन टू आरपीएम पर, और ले शाफ्ट के जो सबसे बड़ा गियर, जो काउंटर ले शाफ्ट का जो गियर प्राइमरी शाफ्ट के गियर के साथ मैच होके चल रहा है, मान लिया उसमें दांतों की संख्या है Z two. Simple gear train को समझो पहले। अब गियर रेशियो यहां पर सिंपल गियर रेशियो क्या बनेगा कि प्राइमरी शाफ्ट किस आरपीएम पर चल रही है, ड्राइविंग गियर किस आरपीएम पर चल रहा है, ड्राइविंग गियर ड्राइविंग गियर की स्पीड बटे ratio with driven gear speed. यहां पर पक्षांतर करोगे, इसको ऐसे लाओगे तो ये क्या हो जाएगा, N one ratio N two बराबर Z two and Z one. ये एक सिंपल गियर रेशियो निकल गया। इसे हम आई से डिनोट करते हैं। तो I is equal to N one upon N two बराबर Z two upon Z one. यानी प्राइमरी शाफ्ट के चक्करों की संख्या, आरपीएम की संख्या का अनुपात काउंटर शाफ्ट के आरपीएम की संख्या या ड्रिवन गियर जो भी चल रहा है इसके साथ, ड्रिवन गियर में दांतों की संख्या और ड्राइविंग गियर में दांतों की संख्या। हमने निकाला था ड्राइविंग गियर में दांतों की संख्या कितनी है, 18। जेड वन बराबर 18 और जेड टू, जेड टू कितनी थी, 33।
N one N two हमें पता करना है कि यदि प्राइमरी शाफ्ट 100 आरपीएम पर चल रही है तो ले शाफ्ट या ले शाफ्ट या काउंटर शाफ्ट किस आरपीएम पर चल रही होगी, इसका हम पता लगा सकते हैं। सो ये आ जाएगा N one upon N two बराबर थर्टी थ्री अठारह। कितना आया? हाँ, वो तो जब हम तो गियर रेशियो क्या हो गया? One point eight three is to one. ये सिंपल गियर ट्रेन है और ये सिंपल गियर रेशियो है। अब यहाँ पर जब हम इसे कंपाउंड करते हैं, अब क्या हो रहा है कि गियर लगा दिया हमने, अभी तक तो न्यूट्रल था, न्यूट्रल में समझ लो कि मेन शाफ्ट 1.83 चक्कर लगा रही है, यानी दो चक्कर पूरे नहीं हुए, दो चक्कर होने ही वाले हैं मात्र, फिर उसके 0.17 भाग रह गया है, तो मैं काउंटर शाफ्ट का एक चक्कर पूरा होता है। अब आगे का फाइनल गियर रेशियो कैसे मिलेगा कि फर्स्ट गियर में वाहन का यानी इंजन की क्रैंक शाफ्ट और मेन शाफ्ट के बीच जो रोटेशन का क्या अनुपात होगा। मान लिया 1000 आरपीएम पर इंजन चल रहा है तो प्रोपेलर शाफ्ट किस स्पीड में घूमेगी, ये पता करना। ये पता हम आसानी से कर सकते हैं। उसके लिए हमें जरूरी है कि इस वाले गियर से, फर्स्ट गियर में क्या है, शिफ्ट लीवर कल फोर्क दिखाया था, शिफ्टिंग मैकेनिज्म, उसके नीचे दो फोर्क हैं जो कि इनमें जाके मिले हैं, क्योंकि ये तो मल्ट, ये तो बहुत ज़्यादा गियर बना रखे हैं तो इसमें ज़्यादा फोर्क होंगे। हमारी गाड़ी मात्र तीन गियर की है, थ्री फॉरवर्ड वन रिवर्स, तो उसमें सिर्फ दो फोर्क हैं। एक फोर्क दो गियरों को शिफ्ट कर सकता है कि ये फर्स्ट गियर को भी शिफ्ट कर सकता है और ये इसमें रिवर्स भी कर सकता है, ये सेकंड और थर्ड को एंगेज कर सकता है, ये फोर्थ एंड फिफ्थ को एंगेज कर सकता है। ठीक है, तो यहाँ फर्स्ट और रिवर्स को इसने कर दिया था, सारे गियर हो सकते हैं। और ओवरड्राइव लगानी है तो फिर और नीचे फोर्क लगाने पड़ेंगे और उसके साथ सेलेक्टर रॉडें लगती हैं, उस पर हम बाद में बात करेंगे। अब जब ये कंपाउंड गियर ट्रेन है तो हम क्या करेंगे, इसका भी रेशियो निकाल देंगे। यहाँ पर जब ये आई बराबर 1.83 टू वन आया था, इसको हम I one लिख देंगे स्मॉल, अब हम आई टू निकाल देंगे यहाँ। आई टू क्या होगा फिर? अब ड्राइविंग है एन टू, ड्राइविंग शाफ्ट कौन हो गई अब? अब ले शाफ्ट यहाँ पर, ले शाफ्ट का गियर ड्राइविंग गियर है और मेन शाफ्ट का गियर ड्रिवन गियर है। So N two into Z three, इसको जेड थ्री माना था, बराबर N three into Z four. तो एन टू एन थ्री का क्या अनुपात रहा? जेड फोर में कितने दांत हैं? इस गियर में कितने दांत हैं? 29। और वो छोटे वाले गियर में जो ले शाफ्ट के साथ इसके साथ मैच हो रहा है 19 है ना, इसको करो 2, इतना ही आ रहा है, ऑन कर। आई टू बराबर आया 1.52, आई वन है 1.83 is to one और आई टू आया 1.52 is to one. अब इसका कंपाउंड गियर रेशियो क्या होगा? तो इसके लिए I बराबर I one into I two, इनको आपस में गुणा कर देना, 1.83 इंटू 1.52 बराबर 2.78, यानी 2.79 मान लेते हैं हम इसको। 2.7816, 2.8 is to one मान। तो अब जो टोटल जो ये 2.8 is to one क्या है, एन वन और एन थ्री का अनुपात है 2.8 is to one. ये है compound gear ratio first gear का।
यानी प्राइमरी शाफ्ट लगभग तीन चक्कर चल जाएगी, यानी क्रैंक शाफ्ट 2.8 चक्कर चल गई है। तीन चक्कर पूरे नहीं हुए हैं, थोड़ा सा कम है, पर मेन शाफ्ट एक ही चक्कर चलेगा। तो टॉर्क लगभग तीन गुना मल्टीप्लाई हो गया 2.8 गुना मल्टीप्लाई हो गया। ये मैक्सिमम टॉर्क है, अभी हम रिवर्स का भी निकालेंगे इसी तरह से, तब देख लेंगे फ़र्स्ट गियर का ज़्यादा है या रिवर्स का ज़्यादा है। कई गाड़ियों में रिवर्स का गियर रेशियो ज़्यादा होता है फ़र्स्ट गियर की अपेक्षा, किसी में सबसे ज़्यादा टॉर्क फ़र्स्ट गियर में ही होता है, ठीक है। पर रिवर्स का इसलिए भी ज़्यादा है कि आगे को चलाना आसान है, पीछे को थोड़ा और विपरीत दिशा में ज़्यादा टॉर्क रिक्वायर्ड होता है, तो इसलिए भी रिवर्स का गियर रेशियो थोड़ा सा ज़्यादा होता है। हो सकता है वो थ्री इस टू वन निकले। आइडलर के दांतों की संख्या गिनी है, वो छोटा जो ले शाफ्ट का सबसे छोटा गियर जिसके साथ आइडलर मिला हुआ उसके दांतों की संख्या गिनी है, ठीक है, अभी निकाल देंगे उसको भी। तो इसका मतलब क्या हुआ कि प्राइमरी शाफ्ट यानी क्रैंक शाफ्ट, प्राइमरी शाफ्ट जो चल रही है वो क्रैंक शाफ्ट की स्पीड है। क्लियर है? मैं इसीलिए बार बार क्रैंक शाफ्ट क्रैंक शाफ्ट कह रहा हूं, क्योंकि क्रैंक शाफ्ट के रियर एंड में ये क्लच प्लेट फिट है, ये ये वाला हिस्सा क्रैंक शाफ्ट के अंदर है, ये जो स्पिगट बेयरिंग है क्रैंक शाफ्ट के रियर एंड में है। तो ये जो प्राइमरी शाफ्ट है ये क्रैंक शाफ्ट के साथ अटैच है। तो जिस भी आरपीएम पर क्रैंक शाफ्ट चल रही है उस आरपीएम पर ये प्राइमरी शाफ्ट चल रही है। समझ में आ गई बात कि यदि आप मान लिया यहां पर इंजन 1000 आरपीएम पर चल रहा है तो फर्स्ट गियर में मेन शाफ्ट कितने आरपीएम पर चलेगी, जल्दी से निकालो। If N one is one thousand RPM then find out the speed of main shaft. तो यदि इंजन की क्रैंक शाफ्ट 1000 आरपीएम पर चल रही है, गियर नंबर वन का रेशियो है 2.8 is to one, तो मेन शाफ्ट की गति होगी 357.14। क्रैंक शाफ्ट कितने चक्कर चल रही है? 1000। और जो प्रोपेलर शाफ्ट से जो गति बाहर निकलेगी वह निकलेगी 357.14 RPM. It's enough for the day. Have a great day.
धन्यवाद।